दिवाली के दिन हुए पेट्रोल कांड में अरार निवासी बेचू यादव की मौत हो गई, जो कि होमगार्ड के फायर ब्रिगेड के जवान थे और वो आग बुझाने के लिए एमएच नगर थाना के ठीक सामने हसनपुरा में पेट्रोल कांड में जो है वो अपना जान गंवा बैठे। आग बुझाते वक्त उनकी आ, हालत ख़राब हो गई थी, झुलस गई थी, केमिकल और पेट्रोल ब्लास्ट हुआ था, जिससे वो काफ़ी तरह काफ़ी झुलस गए थे। हॉस्पिटल के हॉस्पिटल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। उसके बाद से मुआवजे के नाम पर कुछ नहीं मिला है, परिवार बेसहारा है। उनके लड़के जितेंद्र यादव, उनकी वाइफ और लड़की बबीता जी हमारे साथ मौजूद हैं और अभी तक किसी भी तरह भी तरह का कोई मुआवजा नहीं मिला है। हालांकि उनके डिपार्टमेंट से उनके कमाई हुई धनराशि में से चार लाख रुपया इन लोगों को मिला है, हालांकि उन्हीं का ये पैसा है, लेकिन आपदा की बात करें तो अभी तक इन लोगों को कोई मुआवजा नहीं मिला है। आइए इन लोगों से बातचीत करते हैं और जानते हैं कि आखिर क्यों मुआवजा नहीं मिला है इन लोगों को। आ, सबसे पहले आपका स्वागत है। आ, क्या कारण है कि अभी तक आप लोग को मुआवजा नहीं मिल पाया?
जी नमस्कार। अब तो ये तो प्रशासन बताएगी कि क्या कारण है कि हम लोग को मुआवजा नहीं मिला है। मान के चलिए कि हम लोग जो भी डॉक्यूमेंट्स था वो प्रशासन को सौंप दिया और उस समय हम लोग के घटना के समय पूरा प्रशासन थी, यहाँ तक ले कि हम लोग के पटना में पूरा प्रशासन हम लोग के साथ में थी और बोली कि जो भी दिक्कत होगा हम सामना करेंगे उसका। और यहाँ तक ले वहाँ प्रशासन के देख रेख में पूरा काम हुआ और पोस्टमार्टम भी नहीं हुआ। प्रशासन भी कही कि नहीं पोस्टमार्टम करने की कोई ज़रूरत नहीं, जब बॉडी 88 परसेंट जल गई है तो। अभी हम लोग को पोस्टमार्टम ना चलते हमारा बैंक का भी कुछ पैसा फंसा हुआ वो भी नहीं निकल रहा है। इसके चलते हम लोग को बहुत परेशानी झेल रहा है और झेलना पड़ता है, इसके दौड़ा दौड़ाया जा रहा है कभी बैंक में तो कभी ब्लॉक में, और ब्लॉक का भी पैसा अभी तक हम लोग को आपदा वाला मिलना चाहिए वो नहीं मिला। हम लोग को डीएम साहब से भी हम लोग मिले हैं, डीएम साहब बोले कि हाँ ये माने हम लोग का मामला संज्ञान में है, हो जाएगा, लेकिन कब तक होगा?
डीएम साहब क्या बोले?
अभी घटना का दो महीना हो गया, अभी तक ले कुछ प्रक्रिया कार्रवाई कुछ नहीं हुआ है। अभी तक हम लोग को वही जो पैसा मिलना वाला है वही से हम लोग का पालन पोषण चलेगा। हमारी एक सिस्टर है, उसका भी शादी करने का पैसा है, मान के चले कि घर का जो स्थिति है और डैमेज हो, होते जा रहा है। अभी नौकरी का प्रक्रिया है तो नौकरी का प्रक्रिया अब कब तक ले क्या होगा, अब तो डीएम साहब ही बताएंगे। यहाँ तक ले कि सब प्रशासन वहाँ मौजूद थे, बोले कि तुरंत हो जाएगा, अभी जो दाह संस्कार कर रहे हैं इसका क्रियाक्रम करिए उसके बाद तुरंत हो जाएगा। अभी हम लोग को घटना का दो महीना बीत गया, अभी तक ले कुछ प्रक्रिया नहीं हुआ, आगे क्या होगा क्या नहीं।
यहाँ आंदर ब्लॉक पे सीओ साहब से बात किए थे आप?
और सीओ साहब से बात किए तो वो भी वही संतावना दे रहे हैं कि मिलेगा मिलेगा। मान के चलिए कि कब तक मिलेगा, अभी तो दो महीना घटना का हो गया है, तो पर ये पैसा तुरंत मिलना चाहिए। वो आखिर में वो उस टाइम घटना के टाइम सीओ साहब थे, ब्लॉक प्रमुख थी, ये लोग को सब मामला जाना हुआ है, लेकिन तुरंत मिलना चाहिए। लेकिन अभी हम लोग को कागजी कार्रवाई में घुमा रहे हैं इधर उधर, हम लोग को ये सब का इतना दिक्कत परेशानी झेलना पड़ रहा है कि कभी डीएम साहब से भेंट करना पड़ता है, कभी एसडीएम साहब से भेंट करना पड़ता है। अभी ये मामला को दो महीना हो गया। अभी हम लोग प्रशासन से यही मांग करते हैं, चाहे जिला अधिकारी से, कि हम लोग का जो भी प्रक्रिया है, चाहे पैसा मिलना है वो तुरंत मिला मिल जाए और हम लोग का नौकरी समय पर हो जाएगा तो हम लोग का परिवार का स्थिति थोड़ा सही हो जाएगा, नहीं तो हम लोग का परिवार का स्थिति अभी से डैमेज होने लगा है।
क्या मांग करते हैं आप?
यही हम प्रशासन से विनती करेंगे और डीजी मैम से विनती करेंगे कि।
इन बेचू यादव जी के वाइफ भी मौजूद हैं। आ, क्या कहेंगे आप?
उहे कहन लइका के नौकरी मिल जाओ अथी हो जाओ तो सब पैसा जौन बाकी आकी बा तौन मिलो न त हमनी के कैसे धर्म करम चली।
छोड़ दी। हम्म। हम्म।
उहे एगो रहनी है घर परिवार कमाए धमाए वाला दोसर केहू नइखे कमाए वाला।
हम्म। का मांग करता नहीं रहुआ?
मांग का करतनी उहे मिल जाए पैसवा तौने न दोसर का दिलो कुछ ना दिलो केहू।
हम्म।
केहू थोड़े कुछ देवे वाला बा। पैसा मिल जाओ लइका के नौकरी हमरा मिल जाओ।
हम्म। का नाम पड़ी राहुल?
बबीता कुमारी।
हम्म, आप क्या करती हैं अभी?
हम पढ़ाई करते हैं।
अच्छा, अभी पढ़ाई जारी है कि छूट गया?
जारी है मतलब हाँ मेरे पापा ही कमाने वाले थे।
अच्छा, आपके पापा ही कमाने वाले थे। हम्म।
अब तो घर के कार मतलब कि घर का कारोबार कैसे चलेगा वो ही देखना है।
हम्म। काफ़ी दिक्कत है।
बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
क्या मांग करेंगे आप सरकार से?
अरे सरकार से क्या मांग करेंगे? यही करेंगे कि जो भी हो हमको जो भी मुआवजा देना है वो मतलब कि सही समय पर मिल जाता तो थोड़ा घर का संचालन भी सही तरह से हो सकता है। नहीं तो हम लोग को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा।
बेचू यादव के जाने के बाद परिवार बेसहारा है। इनकी लड़की पढ़ाई करती हैं, उसमें भी अब दिक्कतें आ रही हैं। इनके लड़के हैं, वो भी कोई अस्थायी नौकरी नहीं करते हैं, तो परिवार का भरण पोषण में भी दिक्कत आ रही है और अभी तक मुआवजा नहीं मिला है। हम Hasanpura news की तरफ से मांग करते हैं कि बेचू यादव के फैमिली को सपोर्ट करें और देखते रहें Hasanpura news express. जय हिंद।